नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बता हुआ कि State Bank of India में जब आप अपना online SBI के पास्वर्ट भूल जाते हैं, तो उसकी application ब्रांच में किस तरीके से देनी है? देखिए, SBI Online, SBI में जब भी पास्वर्ट, लॉगिन पास्वर्ट रिसेट करेंगे, तो application form के साथ कोई details आपके साथ होनी चाहिए, अगर कोई online SBI में कोई reference number generate हुआ है, तो हो, password, account number और application form, generally application form ब्रांच में मिल जाता है, अगर ब्रांच में ना मिले, तो नीचे description box में मैंने link दिया हुआ, वहाँ से download करके आप ब्रांच में submit कर सकते हैं, आईए आप वीडियो देखते हैं कि किस तरीके से हमें react करना है, नमस्कार दोस्तों, तो आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि customer request को हम कैसे बढ़ते हैं, सबसे पहले आपने देखा होगा कि customer request को मैं यहां पर दो हजार पाइस, उसके बाद आता है customer number, जिसका भी आप phone बढ़ रहे हैं, जिस account में अपनी checkbook में उसका नाम लिखना है, जैसे मेरा नाम यहां पर, उसके बाद आता है mobile number, सबसे पहले आपको यहां पर अपने mobile number digit लिखने हैं, जैसे लिखने हैं, जैसे मेरे मुबाइल नमबर है, 97-82-6686, उसके बाद आता है अपने account number, अचांट नंबह पर आपको यहां पर नंबह लड़ने में जैसे कर यह पर लिखने पर आपको किसकी ब्रांच क्िक लिखने जैसे हैं कि उसके बाद आपको जो भी आपकी प्रोब्लम से उत पर आपको क्लिक करना है जैसे मेरे इंटरनेट बेंकिंग सर्वेस तो प्रेले अपन को यहां रिक्वेस्ट में क्लिक करना है और जो भी आपकी प्रोब्लम है जैसे कि मेरी प्रोब्लम लोगी इन पासवड किये तो मैं यहां पर क्लिक करूंगा तो पूर्प आपको यहां पर नाम आजाएगा और यह पूर्म आपको डिरेक्ट अपनी ब्रांच में देना है उसके बाद जो भी कॉलम बज रहे हैं यह सब बैंक वाले करते हैं तो ठीक है दोस्तों आपको यह पसंत आया होगा मेरा फॉम बनना तो चैनल को सब्सक्राइब तो अब तो प्रेंट मुझे उभी ने आपको मेरा फसंद आया गाप्लीज मेरा वीडियो आपने वाट्सप ग्रूप पे शेर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रहें बैंकिंग रिलेटेट इंफोमेशन के रिए थेंक्यू अ कि बिलेटेट आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब